नमस्कार साथियों, समय आपके पास बहुत कम है, बिना समय गंवाए हम सीधे आते हैं टॉपिक पे। एजुसेट, ज्ञानदर्शन और ज्ञानवाणी ये क्या है, इनका पूरा विवरण और 33 लास्ट में क्वेश्चन इस वीडियो में आप देखेंगे। तो एजुसेट क्या है, पहले हम बात करते हैं इमेजेज की। तो ये एजुसेट पृथ्वी से अंतरिक्ष में स्थापित किया गया है, पृथ्वी की कक्षा में। ये इस रॉकेट लॉन्चर के द्वारा इसको छोड़ा गया और इस तरह से ये पृथ्वी के कक्षा में चक्कर लगाता है और ये कार्य इस हिसाब से करता है सैटेलाइट के माध्यम से, ये जो एंटीना डिश एंटीना के माध्यम से लाइव क्लासेज का प्रसारण जो है इसमें किया जाता है। और पहले हम देखते हैं इसरो की वेबसाइट, उसमें क्या लिख रखा है इसके बारे में। तो ये हम इसकी वेबसाइट पे देखते हैं एजुसेट ISRO dot G O V dot in पर। इसमें एजुसेट के बारे में जो लिखा हुआ है, तो इसको G-SET-3 भी बोलते हैं, आगे हम बात करेंगे पूरे विस्तार से। और ये उच्च शिक्षा पाठशाला स्तर से उच्च शिक्षा तक सुदूर शिक्षा के लिए बना हुआ है। यह पहला शिक्षा उपग्रह है। देखिए प्रश्न सीधा यहाँ से बन सकता है। और ये जो है शैक्षणिक वातावरण के लिए संवितरित कक्षा को उपग्रह आधारित दो तरफा संचार उपलब्ध कराता है। भू तुल्यकालिक उपग्रह है PSLV I2 के बेस पर विकसित किया गया है। आगे हम और देखते हैं इसमें कोई जहां क्वेश्चंस बन सकता है। यहाँ पर यह तारीख आपके ध्यान में रखनी है, 22 सितंबर 2004 को इसको लॉन्च किया गया और ये अभी 36,000 किलोमीटर ऊंचाई पर ये स्थित है, अभी चक्कर लगाता है। और इसमें इससे संबंधित जो अपने क्वेश्चन से संबंधित इसमें और कोई नहीं दिख रहा। हाँ, ये और है यहाँ पे 19 भूमध्य रेखा पर 19.2 डिग्री के कक्षीय झुकाव पर स्थित है ये। और इसका, इसका प्रक्षेपण जो है वो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से किया गया इसका। और, और कोई इसका क्वेश्चन यहाँ बन सकता है। तो आगे हम देखिए इसके नोट्स बना रखे हैं, लगभग 5 किताबों से नोट्स बनाए हैं, वो आपके सामने हैं। सभी बुक्स में मैटर लगभग एक जैसा ही होता है, बस वो, उसकी प्रस्तुति का तरीका अलग-अलग हो सकता है। तो आप इसके जो फैक्ट है उनको आप सीधे-सीधे रट लेवें, याद कर लेवें, एग्जाम जस्ट सामने है आपके।
एक नंबर, यह शैक्षिक सेवाओं के लिए भारत सरकार का प्रथम उपग्रह है। एजुकेशनल सैटेलाइट का दूसरा नाम है जी सेट। इसको एजुसेट यानी E D U S E T यानी एजुकेशनल सैटेलाइट, इसका दूसरा नाम है G set three, G set three यानी जियोग्राफिक सैटेलाइट थ्री, ये भी आप ध्यान में रखें, इसका दूसरा नाम जी सेट। इसका प्रक्षेपण इसरो ने किया, इसरो ने इसका प्रक्षेपण किया और इसका इसरो का पूरा नाम है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने 20 सितंबर 2004 को इसका प्रक्षेपण किया। इसका प्रक्षेपण आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से किया गया। इसका वजन 1950 किलोग्राम है, यानी लगभग दो टन। वजन का कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, आप ये तारीख याद रखें, ये स्थान याद रखें। इसका दूसरा नाम जो है जी सेट थ्री, वो भी ध्यान में रखें। इसका प्रक्षेपण G S L V F zero one से किया गया, यानी geo synchronous satellite launch vehicle अर्थात भू स्थिर उपग्रह प्रक्षेपण यान से किया गया G S L V F zero one के द्वारा। यह पृथ्वी से छत्तीस हजार किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। विषुवत रेखा पर ये, या भूमध्य रेखा कह सकते हैं, पर ये उन्नीस दशमलव दो डिग्री पर कक्षा में स्थित है। इसके दो टर्मिनल काम करते हैं, एस आई टी एस और आर ओ टी एस। यहाँ पर भी क्वेश्चन बन सकता है। एस आई टी एस का मतलब हो गया satellite interactive terminal, R O T का मतलब हो गया रिसीव ओनली टर्मिनल। अब ये थोड़ी टेक्निकल लैंग्वेज है ये, तो अपने को इतना याद रखना है। यह 24 घंटे और 17 मिनट में पृथ्वी का एक राउंड लगा लेता है। भारत में सबसे पहले 2004 में कर्नाटक, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश को इससे जोड़ा गया। देखिए मित्रों, ये उपग्रह है, पृथ्वी की कक्षा में चक्कर लगाता है और वहाँ से वह रेंज के माध्यम से ये जो दूरस्थ शिक्षा यानी जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग है, टीवी के ऊपर जो चैनल आते हैं, तो उनके लिए यूजफुल है। ये दूरस्थ शिक्षा के लिए यूजफुल है। जैसे दिल्ली में कोई बैठा प्रोफेसर है, उसकी क्लास को देखना है, लाइव चलाना है, तो वो सैटेलाइट के माध्यम से। अब आजकल तो इंटरनेट भी बहुत ज़्यादा हो गया है, तो अब तो इंटरनेट के माध्यम से भी सीधा, मगर उपग्रह इनमें मदद करते हैं इंटरनेट में भी। तो भारत में सबसे पहले 2004 में कर्नाटक में विश्वेश्वरैया विश्वविद्यालय, महाराष्ट्र में वाई वी चौहान विश्वविद्यालय, मध्य प्रदेश में राजीव गांधी विश्वविद्यालय को इससे जोड़ा गया। राजस्थान में इसकी शुरुआत 22 अप्रैल 2006 को हुई, दो साल बाद।
जिसमें जयपुर में जो शिक्षा संकुल है उसको जोड़ा गया इससे। राजस्थान में वर्तमान में शिक्षा संकुल S I R T, चारों I A S C, D I E T, Bikaner शिक्षा निदेशालय सहित चवालीस संस्थान जुड़े हुए हैं। आप इसको ध्यान में रखें। देश की 16 भाषाओं में इसका प्रसारण हो रहा है। इसरो ने 5 जनवरी 2014 को एक नए संचार उपग्रह जी सेट चौदह का भी प्रक्षेपण किया है। संचार से जुड़ा हुआ है, जी सेट चौदह है, 2014 में किया, इसलिए आप ध्यान में रखें। इसके उद्देश्य हम देखते हैं। इस पीडीएफ को आप याद करने के लिए या प्रिंट के लिए डाउनलोड भी कर सकते हैं, नीचे लिंक दिया गया है। इसके उद्देश्य सैटेलाइट आधारित दूरस्थ शिक्षा कार्यक्रमों को बढ़ावा देना, देश के अलग-अलग हिस्सों के छात्रों को विषय विशेषज्ञों से जोड़ना, दूर दराज के शिक्षा संस्थानों को अच्छे अध्यापकों की सेवा उपलब्ध कराना, शिक्षकों को व्यापक स्तर पर समान स्तरीय प्रशिक्षण उपलब्ध करवाना, संदर्भ व्यक्तियों की कमी को दूर करना, यानी व्यक्ति अगर मिल नहीं पा रहे हैं तो सैटेलाइट के माध्यम से, दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से उनकी कमी को दूर करना, सर्वश्रेष्ठ संदर्भ व्यक्तियों द्वारा अधिक से अधिक प्रशिक्षणार्थियों को प्रशिक्षित करना, प्रशिक्षणार्थियों में रुचि उत्पन्न करना एवं अंतःक्रिया इंटरएक्शन यानी आपस में बातचीत वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए के माध्यम से अभिप्रेरणा देना। तो ये इसके उद्देश्य है एजुसेट के। तो साथियों, वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मुख्य तथ्य आपको याद हो गए होंगे एजुसेट के, एक बार पुनः देख लो। एजुसेट जो है ये इसका दूसरा नाम है जी सेट और इसरो ने इसका प्रक्षेपण किया। शिक्षा के लिए प्रथम उपग्रह है ये, इसके माध्यम से टीवी चैनल वगैरह चलते हैं और 2004 में इसका प्रक्षेपण हुआ सतीश धवन केंद्र से, और 2004 में ही इसको सबसे पहले कर्नाटक, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से जोड़ा गया उनके कॉलेजेस को। दो इसके टर्मिनल है और 19.2 डिग्री पर यह स्थित है। G S L V F zero एक के द्वारा इसको छोड़ा गया और राजस्थान में दो साल बाद यानी 2006 में ये शुरू हुई। चवालीस संस्थान इससे जुड़े हुए हैं, 16 भाषाओं में इसका प्रसारण हो रहा है और इसके उद्देश्य मैंने आपको बताई दिए। अब है ज्ञान वाणी। देखिए नाम है ना वाणी, तो वाणी नाम आ रहा है तो क्या होगा, वाणी है तो यानी कि आवाज़ आएगी तो रेडियो पे। तो यह एक शैक्षणिक एफएम चैनल है, यह एक एफएम चैनल आप ध्यान में रहें आपके। दूसरी बात हम देखते हैं जो दूरस्थ शिक्षा के लिए उपयोगी है।
और घर बैठे रेडियो पे आप सुन सकते हैं। दूरस्थ शिक्षा का मतलब यही हुआ, दूर बैठे बैठे। अब जैसे ये यूट्यूब है तो ये भी एक दूरस्थ शिक्षा ही है, कहीं भी किसी भी कोने में बैठे। इसका प्रसारण 105.4 मेगाहर्ट्ज़ पर किया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। तो ज्ञानवाणी क्या है? एक एफएम रेडियो चैनल है। 7 नवंबर 2001 को इसकी आधारशिला रखी गई। उस समय मुरली मनोहर जैसी, मुरली मनोहर जोशी सूचना प्रसारण मंत्री थे और पहला प्रसारण 2003 को हुआ। जो रेड कलर में है वो इंपॉर्टेंट है, उसको ध्यान में रखें। इसके प्रसारण का कार्य यानी नोडल एजेंसी इग्नू है, Indira Gandhi national open university. Bharat के करीब 40 शहरों में इसका प्रसारण होता है। इस पर भी 16 घंटे कार्यक्रम चलता है। इस पर भी यानी ज्ञानवाणी में उसमें भी 16 घंटे था, उसमें 16 भाषाएं थी। इस चैनल पर हिंदी, अंग्रेजी सहित क्षेत्रीय भाषाओं में कार्यक्रम आते हैं, यानी हिंदी, अंग्रेजी और जो क्षेत्रीय भाषाएं उनमें। तो ये था बहुत ही सिंपल ज्ञानवाणी। आगे हम इनके क्वेश्चन और देखेंगे। तो एफएम चैनल है ये एक सौ पाँच दशमलव जीरो चार मेगा हर्ट्ज, दो हज़ार तीन में प्रसारण शुरू, नोडल एजेंसी इग्नू, ये याद रखना आपको, इग्नू। 40 शहर, 16 घंटे कार्यक्रम, हिंदी, अंग्रेजी, क्षेत्रीय भाषाएं। अब है ज्ञान दर्शन। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ दर्शन हो रहा है, तो दर्शन किस पे होगा? टीवी पे। तो ज्ञान दर्शन एक टीवी चैनल है, कैसा? शैक्षणिक टीवी चैनल है, जहाँ पे एजुकेशन से संबंधित कार्यक्रम प्रसारित किए जाते हैं। इसके दो चैनल है, शुरू शुरू में एक ही था ज्ञान दर्शन, फिर दूसरा और कर दिया ज्ञान दर्शन द्वितीय। पहला सफल रहा इसलिए। तो ज्ञान दर्शन प्रथम की बात करें तो इसका प्रारंभ हुआ 26 जनवरी 2000 ईस्वी। अटल बिहारी वाजपेयी उस समय प्रधानमंत्री थे, तो 26 जनवरी 2000, पूरा पूरा 2000 याद रखें। नोडल एजेंसी है इसकी एनसीईआरटी। एनसीईआरटी के माध्यम से इसमें कार्यक्रम जो है वो प्रसारित करवाए जाते हैं। यह चैनल मानव संसाधन विकास मंत्रालय, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, प्रसार भारती व इग्नू के संयुक्त प्रयासों का परिणाम है। सभी का इसमें योगदान है। प्रसारण अवधि है 24 घंटे। 24 घंटे इस पर ज्ञान की बातें, ज्ञान के जो बुलेटिन है वो प्रसारित होते हैं। अपलिंकिंग कार्य इसमें होता है, यानी इसमें जो इनपुट जो है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रोडक्शन सेंटर है इग्नू का, वहाँ के द्वारा इसमें जो प्रोग्राम है वो सेट किए जाते हैं। योजना का निर्माण सी आई ई टी यानी central institute of educational and technology, केंद्रीय शैक्षिक एवं तकनीकी संस्थान के द्वारा किया जाता है। फिर आता है ज्ञान दर्शन द्वितीय।
इसको एकलव्य चैनल भी बोलते हैं, एकलव्य यानी आप स्वयं टीवी देखकर एकलव्य की तरह सीख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। प्रारंभ हुआ इसका 26 जनवरी 2003 में, तो वो 2000 में था और ये 3 में है, 3 साल बाद। नोडल एजेंसी है इसकी आईआईटी नई दिल्ली वाली आईआईटी। इसका मुख्य कार्य है तकनीकी शिक्षा का प्रसार, ये इंपॉर्टेंट आप ध्यान में रखें। ज्ञान दर्शन 2 जो है एकलव्य, वो तकनीकी शिक्षा के लिए है, उस पर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए जो बुलेटिन है, जो एपिसोड है, वो प्रसारित होते हैं। दोनों चैनल का प्रसारण जो है इनसेट थ्री सी के सी बैंड ट्रांसपोर्टर द्वारा किया जाता है। अब ये टेक्निकल चीज़ है, मगर आप इसको याद कर लेना, रट लेना। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। और आगे हम बात करते हैं, एक बार इसको पुनः रिवीजन देख लो। ज्ञान दर्शन टीवी चैनल है, दो है इसके, प्रथम और द्वितीय। द्वितीय एकलव्य है, द्वितीय टेक्नोलॉजी वाला है और प्रथम में नॉन टेक्निकल जो है जानकारी वो है। ये 2000 में है और वो 2003 में है, ठीक है। और नोडल एजेंसी इसकी आईआईटी दिल्ली है और इसकी नोडल एजेंसी एनसीईआरटी है। अब हम इसके क्वेश्चन देख लेते हैं ताकि आपके रिवीजन हो जाए। भारत के एजुसेट पर स्कूलों के प्रथम ब्रॉडबैंड नेटवर्क विक्टर्स का उद्घाटन किया गया। 1 2 3, तो यहाँ कथन केवल 1 और 2 सत्य है। 28 जुलाई 2005 को केरल में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा तिरुवनंतपुरम में इसका उद्घाटन किया गया। ये टेक्निकल जुड़ी हुई चीज़ है इसी से। आगे देखते हैं एजुसेट है क्या है ये? कृत्रिम उपग्रह है, संचार उपग्रह है, G-SET-3 है, दूरस्थ शिक्षा का पाठ्यक्रम है, क्या है ये? तो ये 1 2 3, यानी दूरस्थ शिक्षा का ये पाठ्यक्रम नहीं है, दूरस्थ शिक्षा का ये जो है एक, ये तो दूरस्थ शिक्षा के लिए उपग्रह है ये, तो पाठ्यक्रम नहीं है। तो यहाँ पे हो जाएगा कृत्रिम उपग्रह है, संचार उपग्रह है, इसका नाम G-SET-3 भी है। नेक्स्ट, एजुसेट का प्रक्षेपण किया गया, कब किया गया? याद होगा आपको 2004 में। भारत में शिक्षा क्षेत्र हेतु एकमात्र उपग्रह है G-SET-3। एजुसेट का ही दूसरा नाम है G-SET-3। एजुसेट के विषय में असत्य कथन कौन सा है? यह पृथ्वी से सत्ताईस हजार किमी की ऊंचाई पर कक्षा में स्थित है। सही है क्या ये? बिल्कुल सही है। इसके प्रथम चरण में 2006 में कर्नाटक, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के 300 शैक्षिक संस्थानों को उपग्रह से जोड़ा गया। तो यहाँ दो बातें गलत है, यहाँ 2004 होगा, यहाँ 300 नहीं है, 3 जो यूनिवर्सिटीज थी कर्नाटक, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश की वो थी। तो दूसरा असत्य है, पहला सत्य है। नेक्स्ट हम देखते हैं, शिक्षा को यहाँ ऑप्शन जो है छिपाए गए हैं, आप उत्तर देने की कोशिश करें। शिक्षा को समर्पित दुनिया के पहले उपग्रह एजुसेट को कब भूस्थितिक कक्षा में स्थापित किया गया? बताइए आप, क्या उत्तर होगा इसका? तो इसका आंसर होगा ए, 20 सितंबर 2004। 20 सितंबर 2004 पहला। दूसरा देखिए, अब ये थोड़ा जल्दी में उत्तर पढ़ लेते हैं क्योंकि समय आपके पास भी कम है, वीडियो बड़ा हो जाता है। आप इसकी पीडीएफ लोड कर लेना अगर प्रश्न देखने तो। एजुसेट की सतीश चंद्र धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से किस यान द्वारा छोड़ा गया इसको? यान आपको याद होगा, अभी हमने बात की, कौन सा? G S L V F five, G S L V F zero one. Rajasthan में इस योजना का प्रारंभ कब हुआ बताइए? तो राजस्थान में ये हुई 22 अप्रैल 2006। एजुसेट का वास्तविक नाम, दूसरा नाम क्या है? G-SET-3। भारत में उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, कहाँ पर है? श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश में। उसका नाम है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, वैज्ञानिक के नाम पर है। राजस्थान में एजुसेट के तहत कितने केंद्रों को जोड़ा गया है? तो अभी हमने पढ़ा कितने, चार, चौवालीस, फोर्टी फोर। एजुसेट पृथ्वी का एक चक्कर कितने समय में पूरा करता है? तो यहाँ होगा 24 घंटे 17 मिनट। एजुसेट किस प्रकार का सैटेलाइट है? तो ये किस प्रकार का है? ये शैक्षिक है। एजुसेट के बारे में सत्य कथन क्या है? इसका समय काल केवल 7 वर्ष है, सत्य। इसके द्वारा छात्र अपने घर बैठे हुए क्लास क्रम में स्वयं को महसूस करते हैं, सत्य। एक अध्यापक द्वारा अनेक छात्रों को पढ़ाया जा सकता है, सत्य। तो सभी सत्य है इसमें। अगला हम देखते हैं प्रश्न, उद्देश्य हमने इसके देख ही लिए। ज्ञानवाणी का प्रसारण कौन सी भाषा में नहीं होता? अब हम चैनल की बात करते हैं। ज्ञानवाणी एफएम जो रेडियो है वो, तो यहाँ पे आ जाएगा उर्दू। उर्दू में इसका प्रसारण जो है वो नहीं होता, उर्दू। ज्ञानवाणी का वास्तविक रूप से प्रसारण कब प्रारंभ हुआ बताइए? तो यहाँ पे होगा 7 जुलाई 2003 को। ज्ञानवाणी का प्रसारण प्रतिदिन होता है, कितने घंटे होता है? 16 घंटे, बाकी 8 घंटे रेस्ट भी तो सही है, सोएंगे ना। ज्ञानवाणी का प्रसारण किसके द्वारा किया जाता है? तो ज्ञानवाणी, ज्ञान की वाणी कौन सुनाता है? इग्नू। इग्नू जो है वो ज्ञानवाणी सुनाता है। इग्नू केंद्र की प्रसारण सीमा होती है, ज्ञानवाणी केंद्र की प्रसारण सीमा होती है कितने किलोमीटर? यहाँ पे होगा 60 किलोमीटर।
ज्ञानवाणी एफएम रेडियो चैनल वर्तमान के कितने शहरों में चल रहा है? तो ये होगा कितने शहर हैं? चालीस, चालीस शहरों में चल रहा है। राजस्थान में ज्ञानवाणी का प्रसारण कितने मेगाहर्ट्ज पर? एक सौ पाँच दशमलव छः मेगाहर्ट्ज पर। नेक्स्ट हम देखते हैं, ज्ञान दर्शन है एक, क्या है? दर्शन नाम आ रहा है ना, तो दर्शन किसमें? टीवी में। तो ये एक रेड दूरदर्शन प्रसारण सेवा है, ये शैक्षिक दूरदर्शन प्रसारण सेवा है ये। ज्ञान दर्शन की नोडल एजेंसी कौन सी है? ज्ञान दर्शन, तो दर्शन के लिए है एनसीईआरटी। ज्ञान दर्शन सेकंड का दूसरा नाम एकलव्य। तकनीकी शिक्षा देने वाला ज्ञान दर्शन सेकंड। ज्ञान दर्शन सेकंड की नोडल एजेंसी आईआईटी दिल्ली, क्योंकि टेक्नोलॉजी का काम है तो आईआईटी और नहीं तो फिर एनसीईआरटी। तो इनमें आईआईटी एनसीईआरटी है और उसमें जो नोडल एजेंसी वो इग्नू था। ज्ञान दर्शन फर्स्ट कब प्रारंभ हुआ? ज्ञान दर्शन फर्स्ट भारत में तो 26 जनवरी 2000, और दूसरे वाला कब हुआ? 2003 में। ज्ञान दर्शन टीवी चैनल का उद्देश्य क्या नहीं है ज्ञान दर्शन फर्स्ट का? तो इसमें तकनीकी शिक्षा नहीं है मित्रों फर्स्ट में, दूसरे वाले में केवल तकनीकी शिक्षा है। तो ए, बी और डी, बाकी इसके उत्तर हो जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं, एजुसेट के बारे में सत्य कथन कौन सा है? तो सभी सत्य है, सात वर्ष है, घर बैठे क्लास ले सकते हैं। ज्ञान दर्शन क्या है? शैक्षिक दूरदर्शन प्रसारण सेवा। ज्ञान दर्शन किस प्रकार की सेवा को बढ़ाता है? तो ज्ञान दर्शन सेकंड की बात आए ना, तो जो है ये तकनीकी शिक्षा को। ज्ञानवाणी क्या है? एफएम चैनल है। ज्ञानवाणी एफएम चैनल वर्तमान में कितने शहरों में? चालीस शहरों में। तो इस तरह से मित्रों ये अपने टॉपिक पूरा हुआ। धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर।